रिएक्शन ही तो है। लोहे को पानी में डाल दो तो पानी में डालने पर लोहे पे जंग लग जाता है, देख सकते हो वो क्या है, एक Chemical Reaction ही तो है। लकड़ी का जलना क्या है, Chemical Reaction ही है। फूड का बनना, खाने का बनना क्या है, Chemical Reaction ही है। ये सभी के सभी Chemical Reaction है। जो बैटरीज होती है, जो सेल होते हैं, आपके मोबाइल फोन में भी सेल होगा जो आपने हाथ में उठा रखा होगा, सेल नहीं सॉरी बैटरीज होगी, उन बैटरीज में भी कुछ ना कुछ केमिकल रिएक्शंस हो रही है। दिवाली पे पटाखे जलाते हो, बहुत सारे फायरवर्क जलाते हैं, दिवाली आने भी वाली है तो कुछ बच्चों ने तो जलाने शुरू भी कर दिए होंगे। दिवाली पे जो अलग अलग कलर के फायरवर्क्स हमें देखने को मिलते हैं जो बहुत ही सुंदर लगते हैं, और दिवाली आते ही बहुत सारे बच्चे खुश भी होने लग जाते हैं कि यार हमारा फेस्टिवल आ गया। वहां पे भी केमिकल रिएक्शंस हो रही है, यानी कि डेली लाइफ में बहुत सारी हमें केमिकल रिएक्शंस देखने को मिल रही है। ठीक है, बहुत सारी ऐसी केमिकल रिएक्शंस है जो हम देखते हैं, हमें देखने को मिलती है। ठीक है, अब ये केमिकल रिएक्शंस क्यों हो रही है, केमिकल रिएक्शंस में ऐसा क्या हो रहा है, है ना, कौन कौन सी ऐसी चीजें हैं जो केमिकल रिएक्शन में इन्वॉल्व होती है, बस वही सब हम लोगों को पढ़ना है। सबसे पहली बात, अगर मैं आपसे पूछूं कि ये Chemical Reaction होती क्या है, Chemical Reaction होती क्या है, है ना। अब एक क्वेश्चन तुम लोगों से बताओ मुझे जल्दी से, सॉलिड का या फिर बर्फ का पिघलना, क्या ये एक केमिकल चेंज है क्या? अगर मैं तुम लोगों से पूछूं कि बर्फ का पिघलना क्या ये एक केमिकल चेंज है, बताओ बेटा मुझे जल्दी से। तो देखो, Chemical Reaction की सबसे पहले आपको इक्वेशंस पता होनी चाहिए, इक्वेशन सॉरी डेफिनेशन पता होनी चाहिए। और डेफिनेशन ये है कि process in which new substances, in which new substances with new properties are formed, with new properties are formed. Chemical reactions क्या है? ऐसे प्रोसेसेस जिसमें कुछ नए नए सब्सटेंस बन रहे हैं और जिनकी प्रॉपर्टीज भी नई नई है। प्रॉपर्टीज मतलब जैसा वो पहले था अब वैसा नहीं है। ठीक है, खाना जो हमने खाया था वो अलग था, बॉडी में डाइजेस्ट होने के बाद कुछ अलग चीजें बनती है। ठीक है, लोहा पहले अलग था, जो नया रस्ट बना, जो नया जंग लगा लोहे के ऊपर, वो अलग है। तो एक Chemical Reaction के अंदर नए सब्सटेंसेस बनते हैं जिनकी प्रॉपर्टीज नई होती है, जिनकी प्रॉपर्टीज नई होती है। अब क्वेश्चन ये था बच्चों कि हमारे पास बर्फ का पिघलना एक केमिकल चेंज क्यों नहीं है? तो खुद सोचो, क्या उसमें कोई नई चीज बन रही है क्या?
बर्फ जब पिघल रही है तो क्या उसमें कोई नई चीज बन रही है क्या? नहीं बन रही। वो भी पहले पानी की एक स्टेट थी, सॉलिड स्टेट, अब वो पानी की लिक्विड स्टेट में बदल गया, है ना। वाटर की एक सॉलिड स्टेट थी आइस, अब वो वाटर की एक लिक्विड स्टेट में बदल गया, है ना। यानी कि, यानी कि कुछ भी नया नहीं बन रहा, तो वो तो एक केमिकल चेंज होगा ही नहीं, वहां पे तो कोई Chemical Reaction हो ही नहीं रही, है ना। तो Chemical Reaction में होता क्या है, उसमें नए सब्सटेंसेस बनते हैं जिनकी प्रॉपर्टीज बिल्कुल नई होती है। कैसी होती है? नई प्रॉपर्टीज होती है, ठीक है। अब Chemical Reaction के अंदर दो चीजें होती है बच्चे, एक होता है रिएक्टेंट और एक होता है प्रोडक्ट। एक होता है रिएक्टेंट और एक होता है प्रोडक्ट। अब ये रिएक्टेंट क्या है और ये प्रोडक्ट क्या है, तो देखो ओरिजिनली आयरन प्रेजेंट था, आयरन को पानी के अंदर डाला, उस पे जंग लग गया, ठीक है। आयरन को पानी के अंदर डाला, उस पे जंग लग गया, कुछ नया बना, कुछ ब्राउन कलर की लेयर सी पपड़ी सी बनने लग जाती है जो लोहे के ऊपर इकट्ठी हो जाती है, है ना। देख सकते हो ब्राउन कलर की लेयर सी बनने लग जाती है जो लोहे के ऊपर इकट्ठी हो जाती है, है ना। अब देखो रिएक्शंस के अंदर दो चीजें होती है, पहला रिएक्टेंट और दूसरा प्रोडक्ट। रिएक्टेंट क्या होता है? जो आपके पास इनिशियली, इनिशियली मतलब पहले जो ओरिजिनली प्रेजेंट सब्सटेंस होता है, मतलब कि जो पहले चीजें बनी हुई रखी है वो होती है रिएक्टेंट। अब बाद में जो नई चीज बनी, जो ब्राउन कलर की लेयर बनी बाद में, वो क्या होते हैं? प्रोडक्ट, है ना। तो अभी और एग्जांपल से समझेंगे इसको। तो रिएक्टेंट क्या होते हैं हमारे पास, जो भी ओरिजिनली प्रेजेंट सब्सटेंसेस होते हैं, जो भी ओरिजिनली प्रेजेंट सब्सटेंसेस होते हैं। और प्रोडक्ट क्या होते हैं हमारे पास, जो भी न्यूली फॉर्म्ड सब्सटेंसेस होते हैं, जो नए नए सब्सटेंसेस बनते हैं वो होते हैं क्या? प्रोडक्ट, है ना। अब ये रिएक्टेंट और ये प्रोडक्ट, मैम और एग्जांपल दो और अच्छे से समझाओ, तो कोई बात नहीं, समझते हैं और एग्जांपल से। उससे पहले एक और चीज मैं आपको बताना चाहती हूं, वो ये है कि जब भी एक Chemical Reaction हो रही है ना, तो हमेशा एटम्स की रीअरेंजमेंट होती है। रीअरेंजमेंट मतलब एटम अपनी जगह बदल लेता है। जैसे मैं अभी यहां खड़ी हूं, अब मैं यहां खड़ी हूं, मैंने अपनी जगह बदल ली ना, वैसे ही एटम अपनी जगह बदल लेता है। कैसे, जरा इस एग्जाम्पल में देखो। पहले दो येलो कलर की बॉल साथ में है और दो ब्लू कलर की बॉल साथ में है। इस येलो कलर की बॉल को मैंने बोला ये है हाइड्रोजन यानी कि H2।
इस ब्लू कलर की बॉल को मैंने बोला ये है ऑक्सीजन यानी कि O2, ये H2 है, ये O2 है। पहले ब्लू ब्लू बॉल साथ में है, येलो येलो बॉल साथ में है, हाइड्रोजन अलग है, ऑक्सीजन अलग है। बाद में जब हाइड्रोजन और ऑक्सीजन की रिएक्शन हुई तो बना पानी यानी कि बना वाटर, जिसमें दो हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन होती है। यानी कि पहले तो दोनों हाइड्रोजन साथ में थे और दोनों ऑक्सीजन, दोनों के बीच में पहले दो हाइड्रोजन के बीच में दोस्ती अच्छी थी, फिर दो ऑक्सीजन के बीच में दोस्ती अच्छी हुई, है ना। अब जिस दोस्ती के थ्रू ये दोनों जुड़े होते हैं ना, उसको हम लोग बोलते हैं क्या, बॉन्ड बोलते हैं। केमिस्ट्री की लैंग्वेज में इनके बीच में, जैसे एक टीचर और स्टूडेंट के बीच में एक बॉन्ड होता है ना, एक रिलेशन होता है, है ना। जब हम क्लास में नहीं थे हमारे बीच में कोई बॉन्ड नहीं था, हमारे बीच में कोई दोस्ती नहीं थी, लेकिन अब जब हम पढ़ रहे हैं तो टीचर और स्टूडेंट के बीच में एक बॉन्ड डेवलप हो गया। ऐसे ही पहले हाइड्रोजन और हाइड्रोजन के बीच में बॉन्ड था, येलो येलो वाली बॉल एक साथ थी, ब्लू और ब्लू वाली बॉल भी एक साथ थी। अब हुआ क्या, जब दोनों के बीच में रिएक्शन हुई, येलो और नीली बॉल के बीच में रिएक्शन हुई, तो येलो और येलो और नीली इन सभी ने मिलके एक नया कंपाउंड बना लिया, इन सभी ने मिलके एक नया मॉलिक्यूल बना लिया। क्या बना लिया? पानी बना लिया, वाटर बना लिया। मतलब कि पहले ये दोनों एटम साथ में थे, अब ये दोनों साथ में थे, अब दो ये और एक ये साथ में है, यानी कि एटम्स ने अपनी जगह बदल ली। पहले तो इसके साथ उसकी फ्रेंडशिप थी, अब इसके साथ हो गई, है ना। तो एटम्स ने क्या किया, अपनी जगह बदल ली, एटम्स का रीअरेंजमेंट हो गया, है ना। तो जब भी एक Chemical Reaction होती है, हमेशा एटम्स की रीअरेंजमेंट होती है, कभी भी एटम्स का इंटरकन्वर्जन नहीं होता, कभी भी एटम्स का इंटरकन्वर्जन नहीं होता, एटम्स कभी भी इंटरकन्वर्ट नहीं होते। ऐसा नहीं होगा कि हाइड्रोजन कार्बन में बदल गया या फिर ऑक्सीजन किसी मैग्नीशियम दूसरे एटम में बदल गया, ऐसा कभी नहीं होगा। एटम तो पहले भी हाइड्रोजन थे, अब भी हाइड्रोजन है, पहले भी ऑक्सीजन थे, बस इनकी दोस्ती बदल गई। पहले ये दोनों आपस में अच्छे दोस्त थे, अब ऑक्सीजन इनके बीच में आ गया और वाटर की फॉर्मेशन हो गई, ठीक है, वाटर की फॉर्मेशन हो गई, ठीक है। आइए एक और एग्जांपल देखते हैं Chemical Reaction का। अब इस फिगर को बहुत ध्यान से देखना बच्चे, ये फिगर दिख रही है, देखो बहुत ही सुंदर सी यहाँ पे एक फिगर है। ये जो पर्सन है जो लैब में एक्टिविटी कर रहा है, केमिस्ट्री की लैब्स होती है जहां पे एक्टिविटीज की जाती है, उसने ना एक रिबन सा पकड़ रखा है, बहुत ही ध्यान से सुनना, देखना, देखो ध्यान से देखो इस फिगर को। उसने एक रिबन पकड़ रखा है, उसने ये जो गैस का जी जो है इसको हम लोग बोलते हैं बर्नर। क्या बोलते हैं? बर्नर। देखो घरों में, घरों, घरों में जो खाना बनाने के लिए स्टोव यूज किया जाता है उसको बोलते हैं क्या? Gas stove. और केमिस्ट्री लैब में जो आग लगाने के लिए, फायर के लिए जो स्टोव यूज किया जाता है, बर्निंग के लिए जो स्टोव यूज किया जाता है उसको बोलते हैं बर्नर, ठीक है, ताकि किसी को ये कंफ्यूजन ना रहे।
अब ये जो पर्सन है ये क्या कर रहा है, एक रिबन सा है, उसने जिस चीज से पकड़ रखा है ना उसको बोलते हैं टोंग। क्या बोलते हैं उसको? टोंग बोलते हैं। उसने वो पकड़ा, उसको फायर में लेके गया और देखो कितनी सुंदर सी व्हाइट कलर की एक फ्लेम निकलती हुई नजर आ रही है। कितनी सुंदर सी चमकती हुई व्हाइट कलर की एक फ्लेम निकलती हुई नजर आ रही है, है ना। तो कैसे आई वो फ्लेम? व्हाइट कलर का ऐसा कुछ बना होगा ना उसमें जो ये फ्लेम आई, ऐसा कुछ बना होगा उसमें जो ये फ्लेम आई। जल्दी से बताओ बच्चे, सबको समझ में आया? सबको दिख रहा है ना कि कैसे व्हाइट कलर की एक नई फ्लेम प्रोड्यूस हो रही है। इनिशियली मेरे पास एक रिबन सा था बस, मैंने उसको फायर में लेके गई मैं, और फायर में लेके जाने के बाद, फायर में लेके जाने के बाद एक व्हाइट कलर की फ्लेम उसमें मुझे नजर आई। समझ में आ रहा है ना? चलो बहुत बढ़िया, वेरी गुड वेरी गुड बच्चे, है ना। अब देखो यहाँ पे क्या था, यहाँ पे मेरे पास एक मैग्नीशियम का रिबन था, ठीक है। मैं गई केमिस्ट्री लैब में गई, उसको मैंने बर्नर में जाके बर्न किया। जब मैंने बर्न किया ना तो बहुत ही सुंदर सी, अब इसकी फ्लेम तो ब्लू कलर की होती है, है ना, गैस स्टोव की फ्लेम तो ब्लू कलर की होती है ना, उसमें लेके गई तो वो ब्लू फ्लेम की जगह व्हाइट फ्लेम बहुत ही सुंदर सी मुझे दिखने लगी। तो मैंने सोचा कि यार कुछ ना कुछ तो नया बन रहा है यहाँ पे, जिसकी वजह से मुझे नई, नया सब्सटेंस यहाँ पे बन रहा है, जिसकी वजह से मुझे व्हाइट फ्लेम नजर आ रही है, है ना, बन रहा है। वेरी गुड। चलो फिर देखो यहाँ पे इनिशियली मतलब मेरे पास क्या था, मैग्नीशियम था, मैंने उसको बर्न किया, हीट किया उसको मैंने, ऑक्सीजन गैस होगी उसमें, तो मैग्नीशियम ने ऑक्सीजन के साथ जब रिएक्ट किया तो कुछ नया बनाया, और वो जो नई चीज बनी वही व्हाइट कलर की थी, जिसकी वजह से व्हाइट कलर का पाउडर मुझे, व्हाइट कलर की मुझे फ्लेम दिखने लगी। और अगर मैं इस जलते हुए रिबन को इस तरीके से ग्लास के एक कंटेनर के ऊपर लेके जाऊं तो इसके ऊपर बहुत सारा व्हाइट कलर का पाउडर इकट्ठा होने लग गया। इसके ऊपर बहुत सारा व्हाइट कलर का पाउडर इकट्ठे होने लग गया, है ना। अब वो व्हाइट कलर की चीज क्या है, तो देखो इनिशियली मेरे पास क्या था, मैग्नीशियम था, जिसने रिएक्ट किया ऑक्सीजन के साथ, जिसने रिएक्ट किया ऑक्सीजन के साथ और क्या बनाया, एक नई चीज बनाई जिसका नाम होता है मैग्नीशियम ऑक्साइड, जिसका नाम होता है बच्चे मैग्नीशियम ऑक्साइड। क्या होता है, मैग्नीशियम ऑक्साइड। तो इनिशियली मेरे पास क्या था, मैग्नीशियम और ऑक्सीजन। तो यहाँ पे बच्चों रिएक्टेंट क्या हुए, magnesium and oxygen, magnesium and oxygen, और प्रोडक्ट क्या बना, मैग्नीशियम ऑक्साइड। अच्छा अब ये बताओ बेटा जी, किसी को मैग्नीशियम ऑक्साइड का फॉर्मूला पता है क्या? जल्दी से बताओ मुझे कमेंट सेक्शन में। किसी को मैग्नीशियम ऑक्साइड का फॉर्मूला पता है? जल्दी से बताओ बेटा जी। अब ये फॉर्मूलाज कैसे लिखने हैं, ये फॉर्मूलाज कैसे लिखने हैं? देखो चार्ज पता होना चाहिए, मैग्नीशियम पे होता है प्लस टू, ऑक्सीजन पे होता है minus two, plus two minus two zero, इसलिए रिजल्टेंट बनता है क्या? MgO। Plus two minus two zero, इसलिए रिजल्टेंट बनता है क्या? MgO। Clear है बच्चों? जल्दी से बताओ। जो उन बच्चों को नहीं हुआ, थोड़ा सा भी डाउट है, वो बस इतना समझो कि एक मैग्नीशियम का रिबन होता है, रिबन देखा है ना बचपन में यूज किया होगा, उसको मैं आग के ऊपर लेके गई और उसको मैंने जलाया। जब मैंने जलाया तो व्हाइट कलर की फ्लेम बनने लगी, व्हाइट कलर की फ्लेम बनने लगी, व्हाइट कलर का एक नया सब्सटेंस बनने लगा। वो व्हाइट कलर का सब्सटेंस क्या है? वो व्हाइट कलर का सब्सटेंस है मैग्नीशियम ऑक्साइड। मैग्नीशियम को जब हीट किया उसको ऑक्सीजन मिली और ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके बना मैग्नीशियम ऑक्साइड। ठीक है, तो इनिशियली क्या था? मैग्नीशियम और ऑक्सीजन, जब दोनों को रिएक्ट किया तो क्या बना? मैग्नीशियम ऑक्साइड। ठीक है, मैग्नीशियम ऑक्साइड, वो क्या हुआ? प्रोडक्ट। तो बस यही तो लिखा है बच्चे मैंने यहाँ पे, रिएक्टेंट है मैग्नीशियम और ऑक्सीजन और प्रोडक्ट क्या है? Magnesium oxide. चलो बहुत बढ़िया, आगे चलते हैं अब हम लोग। अब ये क्वेश्चन जो आपके पेपर में बहुत बारी पूछा जाता है, क्वेश्चन है why do we clean magnesium ribbon before burning them. अब मेरे पास लैब में मैग्नीशियम रिबन ना कई बार बहुत पुराना रखा होता है, ठीक है, तो अगर मैं एक्सपेरिमेंट कर रही हूँ लैब में जाके या आप भी कर रहे हो तो क्या करते हो, पहले ना उसको एक सैंड पेपर लेते हो। सैंड पेपर होता है एक बहुत ही छोटा सा पेपर होता है, छोटे छोटे पीसीस होते हैं उसके कटे हुए मिलते हैं लैब में, उसको लेते हो, रिबन को ना पहले उससे क्लीन करते हो, ठीक है, रिबन को पहले उससे क्लीन करते हो। ऐसा क्यों होता है, है ना, क्यों क्लीन करते हो? क्योंकि देखो जैसे बिल्डिंग्स होती है बहुत पुरानी पुरानी, है ना, काफी सालों पुरानी बिल्डिंग्स होती है, है ना, उसमें लोहा होता है या फिर काफी सालों पुराना लोहा है, उसमें जंग लग जाता है पड़े पड़े, लेकिन काफी सालों बाद लगता है, ठीक है। जंग क्यों लगता है? क्योंकि वहां पे ना वो एयर के साथ रिएक्ट कर जाता है। इसी तरीके से बेटा जी जो मैग्नीशियम रिबन होता है वो भी एयर के साथ रिएक्ट कर लेता है और रिएक्ट करके मैग्नीशियम ऑक्साइड की फॉर्मेशन, उसको मैंने बर्न नहीं किया, उसने अपने साथ ही खुद से रिएक्ट कर लिया। जब बहुत पुराना काफी दिनों तक मैंने एक्सपोज मतलब एयर में बाहर खुला छोड़ दिया और उसको रख दिया, तो उसने मैग्नीशियम ऑक्साइड की एक लेयर बना ली।
और वो लेयर उस रिबन के ऊपर डिपॉजिट हो गई। जैसे ये रिबन है, इसके सरफेस पे सारी की सारी डिपॉजिट हो गई। अब तुम जाके इसको बर्नर में लेके जाओ, हीट करो, वो जलेगा ही नहीं व्हाइट फ्लेम के साथ, वो व्हाइट फ्लेम के साथ जलेगा ही नहीं। क्यों नहीं जलेगा? अरे उस पे तो पहले से लेयर बनी हुई है ना बेटा, उस पे तो पहले से लेयर बनी हुई है, है ना बच्चों, उस पे तो पहले से लेयर बनी हुई है, वो कहाँ से जलेगा? तो मुझे क्या करना पड़ेगा, जो उस पे पहले से लेयर बनी हुई है ना उसको रिमूव करना पड़ेगा, उसको हटाना पड़ेगा, ताकि फिर उसको बर्नर में लेके जाऊं तो वो व्हाइट फ्लेम के साथ जले, क्योंकि उसको बनाना भी तो एमजीओ है। अब एमजीओ पहले से ही बना हुआ रखा है उसके सरफेस पे, कहाँ से जलेगा, वो नहीं जल सकता। तो इसीलिए मैग्नीशियम रिबन को बर्न करने से पहले हम लोग उसे सैंड पेपर से क्लीन करते हैं, क्योंकि it will form a reactive magnesium oxide with air. Air के साथ रिएक्टिव मैग्नीशियम ऑक्साइड बना लेता है और वो डिपॉजिट हो जाता है रिबन के ऊपर, जो उसकी फर्दर बर्निंग को प्रिवेंट करता है। इसलिए उस कोटिंग को, कोटिंग मतलब जो मैग्नीशियम ऑक्साइड रखा हुआ है ना उसके सरफेस पे, उसको रिमूव करने के लिए हम क्या करते हैं, उसे सैंड पेपर से क्लीन कर लेते हैं। एक बारी मैग्नीशियम ऑक्साइड बना हुआ हट गया, फिर जला लो उसको, बहुत ही सुंदर व्हाइट फ्लेम के साथ जलेगा। तो ये क्वेश्चन जनरली बहुत पेपर में आता है, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो अपने एग्जाम में, बस यही दो तीन लाइन लिखाना, दो नंबर का क्वेश्चन आ गया तो आराम से दो नंबर मिल जाएंगे, है ना। जल्दी से बच्चों एक स्क्रीनशॉट ले लो अपनी आप लोग। चलो बहुत बढ़िया, I hope सबने ले लिया होगा। अब चलते हैं आगे। हाँ, अब आपकी स्क्रीन पे क्विज के क्वेश्चन आएंगे, तो दो बहुत ही सिंपल सिंपल से क्वेश्चन आएंगे बेटा जी, जल्दी से आंसर कर देना, जल्दी से आंसर कर देना। चलो स्क्रीनशॉट ले लो, अभी भी टाइम है आपके पास, ले सकते हो स्क्रीनशॉट। चलो अब तो ले लिया होगा। पहला क्वेश्चन है आपके पास ये, जल्दी से आंसर करना बेटा जी, क्या आंसर होगा इसका? चलो discuss करते हैं बच्चों। पहला क्वेश्चन था कि magnesium ribbon when heated give कौन से कलर का पाउडर देता है? White powder, yellow powder, black powder या फिर रेड पाउडर? तो आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि व्हाइट पाउडर। चलो वेरी गुड। अगला क्वेश्चन है which of the following is not a chemical change? Food का डाइजेस्ट होना, रेस्पिरेशन, रस्टिंग ऑफ आयरन या फिर मेल्टिंग ऑफ आइस। तो हमें पता है बर्फ का पिघलना एक केमिकल चेंज नहीं है, बल्कि वो एक फिजिकल चेंज है। क्या है बेटा जी? फिजिकल चेंज है। तो जल्दी से बताओ, सभी के दोनों आंसर करेक्ट थे ना? वेरी गुड, वेरी गुड बच्चे, इसी तरीके से पढ़ते रहो, ठीक है। चलो आगे चलते हैं अब हम लोग करेक्टरिस्टिक्स ऑफ Chemical Reaction पे। अब जैसे कि मैंने बोला कि नया सब्सटेंस बनेगा, अब नया सब्सटेंस बनेगा तो सही, लेकिन हमें दिखे ऐसा जरूरी नहीं है।
कई बारी हमें कुछ और चेंजेस देखने को मिलते हैं। कई बारी हमें कोई गैस निकलती हुई दिखती है, है ना, कई बारी हमें कलर चेंज होता हुआ दिखता है, कई बारी हमें टेम्परेचर बदलता हुआ दिखता है और कई बारी हमें स्टेट बदलती हुई दिखती है, ठीक है। तो बहुत सारे अलग-अलग से चेंजेस है जो हमें देखने को मिलते हैं। हमें अब इन्हीं के एग्जाम्पल स्टडी करने हैं, ठीक है। आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है what are the characteristics of chemical reaction, तो ये छोटे-छोटे पॉइंट्स लिखाना। गैस इवॉल्व होती है, प्रेसिपिटेट बनता है। प्रेसिपिटेट क्या है discuss करेंगे अभी क्वेश्चन में, अभी आएगा आप लोगों के पास। कलर चेंज होता है, टेम्परेचर चेंज होता है, स्टेट चेंज होती है, स्टेट चेंज होती है, बहुत सारी स्टेट चेंज मतलब फिजिकल स्टेट चेंज होती है। सॉलिड से लिक्विड बन गया, लेकिन पानी की बात नहीं कर रही, और भी ऐसा कुछ होता है जिसमें फिजिकल स्टेट भी चेंज होती है और वो Chemical Reaction होता है। discuss करेंगे अभी, एक एक करके सभी को discuss करते हैं। आइए जरा पहला एग्जाम्पल देखते हैं, इवोल्यूशन ऑफ गैस। अब क्या सभी को इस कंटेनर में से एक गैस के बबल्स निकलते हुए दिख रहे हैं क्या? क्या सभी को इस कंटेनर में गैस की फिज निकलती हुई दिख रही है, बबल्स निकलते हुए दिख रहे हैं? जल्दी से बताओ बच्चे, सभी को दिख रहे हैं ना कंटेनर के अंदर? बीकर, इस कंटेनर को हम लोग केमिस्ट्री के अंदर बोलते हैं बीकर। क्या बोलते हैं? बीकर बोलते हैं। बीकर में सभी को बच्चों दिख रही है ना? जल्दी से बताओ, कोई गैस निकलती हुई? यस, वेरी गुड, सभी को दिख रही है। अब गैस निकल रही है मतलब कोई ना कोई Chemical Reaction हो रही है ना यहाँ पे। अब Chemical Reaction क्या हो रही है? तो कई बारी ऐसा भी होता है, कई बारी ऐसा भी होता है कि हमें कोई रिएक्शन हुई और कुछ गैस निकलती हुई दिख गई, है ना, गैस निकलती हुई दिख गई। अब वो गैस किस चीज की हो सकती है, कौन-कौन से एग्जाम्पल्स है जिनमें हमें गैस निकलती हुई दिखेगी, तो आइए जरा देखते हैं। देखो, अब वो सब समझने के लिए मैंने क्या किया, मैं हम लोगों ने क्या किया, जैसे आप लोग भी कर सकते हो एक्सपेरिमेंट जाके, बट जनरली छोटे बच्चों को लैब में जाला, जा, जाने नहीं दिया जाता, और वैसे भी अब तो स्कूल बंद है तो कोई बात नहीं, दिख रहा है ना साफ साफ कि गैस निकल रही है। तो देखो हमने क्या किया, जिंक के ग्रैन्यूल्स लिए, ठीक है। ग्रैन्यूल्स क्या होते हैं? छोटे छोटे पार्टिकल्स, बहुत छोटे छोटे, जैसे चौक होता है ना छोटा छोटा, वैसे इतने इतने पार्टिकल, बहुत छोटे छोटे, उसको हम लोग बोलते हैं ग्रैन्यूल्स, ठीक है। क्या बोलते हैं? ग्रैन्यूल्स। जिंक के ग्रैन्यूल्स लिए कंटेनर लिया, उसमें जिंक के ग्रैन्यूल्स, ये जो आपको सिल्वर कलर का एक दिख रहा है ना, ये जो इस तरीके का व्हाइट कलर का दिख रहा है, ये कुछ भी नहीं है बल्कि ये आपका बेटा जी जिंक मेटल ही है। क्या है आपका? जिंक मेटल है। ये जो आपको दिख रहा है ना व्हाइट कलर का एक सॉलिड सा सब्सटेंस है इस बीकर के अंदर पड़ा हुआ है, वो एक जिंक है। मैंने क्या किया, जहां पे ये जिंक था ना, उस कंटेनर में मैंने एसिड डाला, उस कंटेनर में मैंने एसिड डाला और एसिड मैं डालूंगी या तो डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड एसिड मैं डालूंगी या तो डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड या फिर डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड, या तो डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड या फिर डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड, है ना, डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड। चलो बताओ मुझे डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड और सल्फ्यूरिक एसिड का फॉर्मूला क्या होता है? जल्दी से बताएं बेटा जी, डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड और सल्फ्यूरिक एसिड का फॉर्मूला क्या होता है? जल्दी से बताओ बेटा जी क्या होता है? याद होगा ना, अभी तो पता होना चाहिए, नहीं तो पूरी केमिस्ट्री कैसे पढ़ोगे? नहीं याद तो अब याद कर लेना। देखो हाइड्रोक्लोरिक एसिड का फॉर्मूला होता है HCl और सल्फ्यूरिक एसिड का फॉर्मूला होता है बच्चे H2SO4। हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है HCl और सल्फ्यूरिक एसिड होता है क्या? H2SO4। क्या होता है बेटा जी? H2SO4। Sulphuric acid H2SO4, hydrochloric acid HCl। मैंने इस सॉल्यूशन में डाला है ना, मैंने इस सॉल्यूशन में डाला तो मुझे इस तरीके के बबल्स बनते हुए नजर आ गए, मतलब मुझे कि गैस इवॉल्व होती हुई एक नजर आ गई है ना। मुझे पता लग गया कि यार कोई ना कोई रिएक्शन तो इनके बीच में हो रही है, तभी तो, तभी तो मैंने या तभी तो यहाँ पे मुझे गैस निकलती हुई दिख रही है। आपको दिख रहा होगा ना ऊपर गैस के बबल्स बन रहे हैं सरफेस के ऊपर, है ना, दिख रहे हैं ना। तो बस ये भी एक इंडिकेशन होता है किसका, Chemical Reaction का, कि Chemical Reaction हो रही है, है ना, Chemical Reaction हो रही है। तो पहला एग्जाम्पल ये था। ऐसे ही अगर तुम जिंक मेटल ना लेके मैग्नीशियम मेटल लो, अगर तुम जिंक मेटल ना लेके मैग्नीशियम मेटल लो तो भी सिमिलर तरीके से आपकी हाइड्रोजन गैस इवॉल्व होती है। देखो यहाँ पे जो गैस इवॉल्व हो रही है ना, उस गैस का नाम है हाइड्रोजन गैस। उस गैस का नाम है बेटा जी हाइड्रोजन गैस। जिंक की जगह मैग्नीशियम ले लो तो भी ऐसा ही होगा, हाइड्रोजन गैस आपको इवॉल्व होती हुई नजर आएगी। चाहे डाइल्यूट HCl के साथ कराओ, चाहे डाइल्यूट H2SO4 के साथ कराओ, ऐसा होगा ही होगा, ऐसा बेटा जी होगा ही होगा। क्लियर है बच्चों? वेरी गुड, बहुत सारे बच्चों ने सही आंसर दिया था इनके फॉर्मूलाज, वेरी वेरी गुड, चलो बहुत बढ़िया, ठीक है। आगे देखते हैं और एग्जाम्पल। याद रखना, कोई पूछे ना आपसे कि क्या मैग्नीशियम ले सकते हैं जिंक की जगह, बोलना हाँ, और भी काफी सारे मेटल्स ले सकते हैं। आगे जब हम मेटल नॉन मेटल चैप्टर पढ़ते हैं ना, वहां पे देखते हैं कौन से मेटल रिएक्ट करते हैं और कौन से रिएक्ट नहीं करते। अभी के लिए बस इतना याद रखो कि जब भी जिंक में डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड डाला तो क्या इवॉल्व हो गया, हाइड्रोजन गैस इवॉल्व हो गई, है ना। चलो बहुत बढ़िया।
अगला एग्जाम्पल है सोडियम कार्बोनेट विद एसिड। मतलब कि अगर मैं सोडियम कार्बोनेट लूं और उसमें डाइल्यूट HCl या फिर डाइल्यूट H2SO4 निकालूं तो गैस निकलती हुई दिख रही है ना। देखो पहले इसमें सिर्फ पानी था, मैंने ऊपर से बहुत सारा सोडियम कार्बोनेट डाला, ऐसे एकदम से एक एकदम से हमें ब्रिस्क एफरवेसेंस दिखने लगी। अब माइंड में क्वेश्चन आएगा कि मैम ये ब्रिस्क एफरवेसेंस क्या होती है। हमें ब्रिस्क एफरवेसेंस दिखने लगी और कौन सी गैस की दिखने लगी? हमें दिखने लगी कार्बन डाइऑक्साइड गैस की, यानी कि CO2 की। कौन सी गैस की दिखने लगी? कार्बन डाइऑक्साइड गैस की, यानी कि CO2 की। क्यों दिखने लगी और ये ब्रिस्क एफरवेसेंस क्या है? इसका मतलब बहुत ही रैपिडली, बहुत ही जल्दी हम लोगों को गैस निकलती हुई दिखने लगी। बहुत ही जल्दी हम लोगों को रैपिडली गैस हम लोगों को निकल, निकलती हुई दिखने लगी। और कौन सी गैस निकलती हुई दिखने लगी? कार्बन डाइऑक्साइड यानी कि CO2, carbon dioxide यानी कि CO2। कौन सी गैस दिखने लगी बच्चे? कार्बन डाइऑक्साइड यानी कि CO2। तो मैंने, मेरे पास पानी था, पानी में मैंने सोडियम कार्बोनेट डाल दिया, है ना। सोडियम कार्बोनेट का चलो बताओ बेटा जी, किसी को फॉर्मूला पता है? बच्चे बताओ जल्दी से, चलो बताओ बेटा जी जल्दी से, सोडियम कार्बोनेट का फॉर्मूला किसी को पता है क्या? जल्दी से बताओ बेटा जी, जल्दी से बताओ। आपके डाउट्स मैं भी क्लियर करूंगी सारे के सारे। पहले मुझे आंसर दो जल्दी जल्दी। Yes very good, Na2CO3, Na2CO3। अब कुछ बच्चे बोलते हैं NaCO3, कुछ बोल रहे हैं Na2SO4, कुछ बोल रहे हैं NaCl। तो इसीलिए मैंने बेटा क्वेश्चन पूछा था आपसे, इसीलिए मैंने क्वेश्चन पूछा था। तो जिसके माइंड में डाउट है अभी क्लियर हो जाएगा। देखो सोडियम कार्बोनेट, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है इसके अंदर होगा सोडियम और इसके अंदर होगा कार्बोनेट, ठीक है, सोडियम और कार्बोनेट। अब गैस कौन सी इवॉल्व होगी वो अगले चैप्टर में पढ़ेंगे, एसिड बेसिस एंड सॉल्ट में, ठीक है। एसिड बेसिस एंड सॉल्ट जब हम लोग पढ़ते हैं। और बच्चा एक बात याद कर लो, जब भी कार्बोनेट है ना, जब भी कार्बोनेट है तो कार, कार्बन डाइऑक्साइड इवॉल्व होगी, ठीक है। जब भी कार्बोनेट है तो कार्बन डाइऑक्साइड इवॉल्व होगी। इसके लिए इतना बता सकती हूं मैं, याद कर लो, दिमाग में चुप छप जाएगा, ठीक है। अब सोडियम कार्बोनेट का फॉर्मूला Na2CO3 क्यों आया, जिसको क्लियर नहीं है ध्यान से सुन लो बेटा, क्लियर हो जाएगा। आप देखो सोडियम कार्बोनेट में एक तो प्रेजेंस है सोडियम और एक प्रेजेंट है कार्बोनेट।
अब कार्बोनेट पे चार्ज कितना होता है पहले तो ये पता होना चाहिए। तो क्लास नाइन्थ में बेटा एक टेबल दी होती है जिसमें आपको बहुत सारे आयंस और उनके चार्जेस दिए होते हैं, ठीक है। अभी आज का होमवर्क ये है, घर जाके उन आयंस पे चार्जेस कितने हैं वो आप लोगों को याद रखने हैं। घर जाके आयंस पे चार्जेस कितने हैं वो आप लोगों को याद रखने हैं। क्लास नाइन्थ की बुक में आपको आयंस के ऊपर चार्जेस दिए होंगे, उनके नाम दिए होंगे और किस आयन का क्या फॉर्मूला होता है। जैसे कार्बोनेट CO3 होता है, है ना, सल्फेट SO4 होता है और SO4 to minus होता है, कार्बोनेट CO3 to minus होता है, वो याद करना है, ठीक है। करके आओगे ना सारे बच्चे? जल्दी से बताओ मुझे, थम्स अप दो जल्दी से क्लास में। करके आओगे ना सारे बच्चे? फिर गलत नहीं होंगे, कल से फिर फॉर्मूलाज पूछूँगी, वो गलत नहीं होएगा बच्चे आपसे, ठीक है। देखो अब Na पे चार्ज होता है प्लस वन, CO3 पे होता है माइनस टू, ठीक है, CO3 पे होता है माइनस टू। अब प्लस वन और माइनस टू दोनों एक दूसरे को कैंसिल नहीं कर सकते, है ना। यहाँ पे भी प्लस टू होना चाहिए, तभी तो plus two minus two zero बनेगा, क्योंकि ये तो ओवरऑल इसके ऊपर तो कोई चार्ज है ही नहीं ना, ये ओवरऑल न्यूट्रल है, यानी कि इस पे प्लस वन है, इस पे माइनस टू है, तो यहाँ पे प्लस टू होना चाहिए। अब ये प्लस टू कैसे बनेगा? जब मैं दो सोडियम प्लस ले लूं। ये वाला प्लस टू कैसे बनेगा? जब मैं दो सोडियम प्लस ले लूं। तो अब एक सोडियम पे प्लस वन, दो सोडियम पे प्लस टू, प्लस टू और माइनस टू जीरो, यानी कि सोडियम कार्बोनेट का फॉर्मूला हो जाएगा। सोडियम दो लिए है ना, इसलिए बेटा हो जाएगा Na2CO3। Sodium दो लिए है इसलिए फॉर्मूला हो जाएगा बच्चे Na2CO3। क्या हो जाएगा बेटा जी? Na2CO3। दोबारा बता रही हूं, कार्बोनेट के ऊपर माइनस टू होता है, सोडियम के ऊपर प्लस वन होता है। Plus two minus two equal करने के लिए यहाँ दो Na plus लिए और क्या बन गया? Na2CO3 बन गया, है ना। जल्दी से बताओ बच्चे, कितने बच्चों को समझ में आया? जल्दी से बताओ बेटा जी, कितने बच्चों को क्लियर हुआ? बताओ, समझ में आया या नहीं? मेरे पास Na2CO3 था, मैंने बोला जब भी कार्बोनेट होगा ना, कार्बोनेट में हम एसिड डालेंगे तो हमेशा एक ही गैस इवॉल्व होती है CO2। इसको तो याद कर लो और दिमाग में बिठा लो, कॉपी में स्टार मार्क करके लिख लो। जब भी कार्बोनेट की रिएक्शन एसिड के साथ कराएँगे तो बनेगा क्या? CO2। तो CO2 बन गया। अब CO2 की ब्रिस्क एफरवेसेंस होती है, बहुत ही जल्दी हम लोगों को निकलती हुई दिखती है, जैसे कि यहाँ पे आप लोगों को दिख रही है, ठीक है, जैसे कि यहाँ पे आप लोगों को दिख रही है, एकदम से निकलेगी, है ना, फिज निकलती हुई दिखती है। कोल्ड ड्रिंक पीते हो ना, अच्छा घर पे कोल्ड ड्रिंक की वो बॉटल खोलते हो, एकदम से गैस निकलती है अगर उसको शेक कर रखा हो तो, क्योंकि उसमें डिजॉल्व CO2 ही होती है जो हमें ऐसे फिज की फॉर्म में निकलती हुई दिखती है।
ऐसे ही CO2 gas हमेशा ब्रिस्क एफरवेसेंस के साथ रैपिडली, बहुत ही फास्टली निकलती हुई दिखती है। अब मैंने क्वेश्चन ये पूछा था कि सोडियम कार्बोनेट का फॉर्मूला क्या होगा, ठीक है। तो एक होमवर्क दिया मैंने। पहली बात तो सारे आयंस के चार्जेस याद करके आओ, अगर ये याद है तभी फॉर्मूलाज लिख सकते हो, नहीं तो फॉर्मूला नहीं लिख पाओगे बेटा, नहीं लिख पाओगे, ठीक है। देखो सोडियम पे Na plus charge, Na, अब सोडियम कार्बोनेट में एक सोडियम आयन होगा, एक Na carbonate ion होगा। सोडियम पे होता है प्लस वन चार्ज, कार्बोनेट पे होता है माइनस टू चार्ज। ओवरऑल इस पे कोई चार्ज नहीं है, ओवरऑल ये न्यूट्रल है। अब plus one minus two, one और माइनस टू माइनस वन होता है, यानी कि जीरो तो बन नहीं रहा, तो मुझे तो इक्वल बनाना है। उसके लिए मैंने दो Na plus ले लिए, क्योंकि एक Na पे प्लस वन, दो Na पे plus two, plus two minus two zero. तो क्योंकि दो Na लिए तो Na to एक CO3 लिया, CO3 हो गया formula sodium carbonate. I hope अब तो बहुत सारे बच्चों को समझ में आ गया होगा। जल्दी से बताओ बच्चे, अब क्लियर हुआ ना? अगर नहीं हुआ ना अभी भी, जल्दी से बताओ बच्चे। चलो वेरी गुड। अब फिर से एक बार क्विज डिस्कस कर लेते हैं। तो दो बहुत ही सिंपल से क्वेश्चन आएँगे आपकी स्क्रीन पे, जल्दी से आंसर कर देना बेटा उनका। फिर से चलते हैं क्विज के क्वेश्चन पे। पहला क्वेश्चन है आपके पास ये कि when dilute HCl is added to zinc granules, gas evolved is, कौन सी गैस इवॉल्व होती है? अगला क्वेश्चन है बच्चे आपके पास, when dilute HCl is added to sodium carbonate, gas evolved is, कौन सी गैस इवॉल्व होती है? चलो डिस्कस करते हैं। अब एक क्वेश्चन आया था कि मैम यहाँ पे हमें कैसे पता लगेगा कौन सी गैस इवॉल्व हो रही है, तो देखो जिंक के साथ HCl था ना, तो इसमें सिर्फ हाइड्रोजन ही बचा, तो H2 gas evolve होती है। आंसर आ गया ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। अगला क्वेश्चन था हमारे पास, सॉरी सॉरी सॉरी, यहाँ पे कार्बोनेट था ना, कार्बोनेट के साथ इवॉल्व होती है CO2 gas, मैंने इसको वो समझ लिया था, जिंक समझ लिया था। तो जब कार्बोनेट में HCl डालते हैं तो बनती है CO2 gas, और जब जिंक ग्रेन्यूल्स में HCl डालते हैं तो बनती है हाइड्रोजन गैस। ये तो सभी को पता है ना, ये तो सभी को पता है ना कि जब HCl में जिंक डाला हाइड्रोजन गैस, HCl में कार्बोनेट डाला तो CO2 gas, ठीक है। अब बच्चों आपको एक चीज दिखा देती हूं मैं यहाँ पे, देखो मैं इस टेबल की बात कर रही थी, आपको ये टेबल याद करके आनी है, क्लास नाइन्थ में एनसीईआरटी में मिल जाएगी, अगर नहीं मिली तो स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से। और ये टेबल में आयंस लिखे हैं, आयंस के ऊपर चार्जेस लिखे हैं, सल्फाइड के ऊपर माइनस टू होता है, ऑक्साइड पे माइनस टू होता है, carbonate CO three two minus होता है, sulphate SO four two minus होता है, सल्फाइट SO three to minus होता है।
ये आपको याद करके आने हैं, कल का होमवर्क है आप लोगों के लिए। पक्का होमवर्क करके आओगे ना? जल्दी से बताओ बेटा, है ना? चलो शाम को सेम टाइम सेम जगह। Thank you very much बच्चों।